Hello and welcome to Pride the Future Academy. My name is Doctor Vipin Singh और जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके बीच में साइंस एंड टेक लेके चल रहा हूँ और एट द सेम टाइम मैं इन्वायरमेंट और अदर जितने टॉपिक्स हैं इंपॉर्टेंट उसको भी मैं कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको पता है कि Pride the Future Academy आपके साथ लगातार जुड़ा हुआ है और रिसर्च भी चीज़ें, एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ें आपको प्रोवाइड करा रहा है। जितने यहाँ पे टीचर्स हैं, एजुकेटर हैं, उनकी कोशिश यही है कि एग्ज़ाम में कितने हद तक आपका फ़ायदा हो सकता है और किस तरीके से आप क्वेश्चन को टैकल कर सकते हो, एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो, इन सभी चीज़ों पे आपको विस्तार से बताया जाएगा और वही चीज़ें आपको बताई जा रही हैं। तो इसलिए इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आप इस क्लासेस को डेली इसको अटेंड किया करिए और हो सके तो इसका नोट्स भी आप लोग बनाया करिए, क्योंकि ये चीज़ें जो आपको मिल रही हैं एक्चुअली एग्ज़ाम में यही सब चीज़ें आती हैं। और ये आपको या तो पेड कोर्सेज मिल सकते हैं जो जहाँ बड़ी बड़ी कोचिंग में आप जाएंगे ढाई लाख तीन लाख रुपये पेड करेंगे तब जाके या तो ऐसा हो सकता है, या तो आप Pride Academy पे फ्री ऑफ कॉस्ट इसका लाभ उठा सकते हैं। जैसा कि हम साइंस एंड टेक में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके चल रहे थे एंड आपको पता है कि साइंस एंड टेक में हर साल लगभग यूपीएससी में इलेवन टू ट्वेल्व क्वेश्चंस आने ही आने हैं और उससे ऊपर भी आने हैं। और देखा जाए तो इसका वेटेज लगातार बढ़ता जा रहा है, क्योंकि हमारा जो एक तरीके से जो साइंटिफिक इन्वेंशन है लगातार बढ़ रहा है और देखा जाए तो जो स्पेस एक्सप्लोरेशन है उसको भी काफ़ी गति मिल रही है, इसलिए ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। पिछले क्लासेस में हमने आपके बीच में G S L V, P S L V, P S L V mark three और पूरा ऑर्बिटल कितने how many types of orbits होते हैं इसको हमने बहुत ही विस्तार से डिस्कस किया आपके बीच में। उसके बाद हमने टेलीस्कोप के बताया, बारे में बताया था कि ग्राउंड बेस्ड टेलीस्कोप क्या होते हैं, स्पेस बेस्ड टेलीस्कोप क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट टेलीस्कोप्स कौन-कौन से होते हैं, सारी चीज़ों पे विस्तार से चर्चा किया गया है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि इम्पोर्टेंट जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं या स्पेस सैटेलाइट्स हैं उसको भी हमने काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया था। इवन उसमें नासा के या जितने अदर एजेंसीज थी सभी का हमने उसमें डिस्कस किया है, इवन इसरो का भी हमने डिस्कस करने की कोशिश किया है। इसी चीज़ को हम कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को। दोस्तों एग्ज़ाम में क्या है कि साइंस एंड टेक में मैं इतना इस तरीके से उसको कवर करना चाहता हूँ ताकि यदि कोई भी किसी भी प्रकार का क्वेश्चन है आप उसको टैकल कर पाएँ, आपकी कलम रुकनी नहीं चाहिए वहाँ पे, आपको पता होना चाहिए कि ना ये क्वेश्चन मुझे आता है और मैं इसको करके जाऊँगा। आपका तैयारी, आपका प्रिपरेशन इस लेवल तक होना चाहिए, क्योंकि अभी आपके पास बहुत इनफ टाइम है और आप चीज़ों को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो। इसी, इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये Academy आपके बीच में लगातार ब्रांड न्यू कोर्सेज लेके आ रही है। तो ज़्यादा समय न लेते हुए मैं सीधे टॉपिक को आपसे जोड़ता हूँ।
दोस्तों, जैसा कि हमने पढ़ा था, अब उसी चीज़ को मैं कंटिन्यू करता हूँ। अब कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हमने बहुत ही विस्तार से पढ़ा था। कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स जाहिर सी बात है बहुत टाइप्स की होती हैं। कम्युनिकेशन मतलब ये हो सकता है कि मान लीजिए कि आप वेदर फॉरकास्टिंग करते हैं उन सब चीज़ों के बारे में, या रेडियो बेस्ड जितने कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स होते हैं जिससे हमारा दूरसंचार वगैरह होते हैं, टेली कम्युनिकेशन हो गया, या फिर हम मिलिट्री जो चीज़ें हैं उसमें यूज़ करते हैं और एक तरीके से हम जो अपना बाउंड्री एरिया है उसको नेविगेशन के लिए या, या उसको चीज़ों को एक मेज़रमेंट के लिए, मैपिंग के लिए हम यूज़ करते हैं। सेकेंड नेक्स्ट चीज़ क्या हो सकती है कि जैसे हम रीजनल प्लानिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, सिटी प्लानिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, एग्रीकल्चर के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, और जैसा कि हमने बताया कि वेदर फॉरकास्टिंग के लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं इसको। हम ये चीज़ें जान सकते हैं कि हमारा फॉरेस्ट कवर कितना है, कितना हमें चाहिए। एक तरीके से हम सभी चीज़ों के बारे में विस्तार से इनके बारे में समझ पाते हैं। सेटेलाइट की आवश्यकता क्यों पड़ी? दोस्तों, आपको पता है कि जैसे हमें सेटेलाइट्स की आवश्यकता इसलिए पड़ती है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो हमारी सेटेलाइट्स होती हैं, ठीक है, मान लीजिए ये हमारा प्यारा अर्थ है और आप यहाँ पे बैठे हुए हैं और आप ये सोचिए कि अगर आपकी मोबिलिटी बहुत ही स्लो है और आप चीज़ों को ऑन स्पॉट देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं क्या है, और सपोज़ करिए कि अगर यहाँ पे वन थाउजेंड किलोमीटर है, इस आदमी को यहाँ जाने में वन थाउजेंड किलोमीटर लगते हैं, एक हज़ार किलोमीटर लगता है। आप ये सोचिए कम से कम इसको तो मतलब अगर आप फ्लाइट से भी जाएंगे तो कम से कम तीन से चार घंटे तो लग ही जाएंगे, तीन से थ्री टू फोर आवर्स आपको लग जाएंगे। अब थ्री टू फोर आवर्स एक बड़ा टाइम है और आप सोचिए कि अगर आप उस चीज़ों को ऑन स्पॉट समझना चाहते हैं, सपोज़ करिए कहीं टचल हो गया किसी कंट्री से हमारा और वहाँ पे हमें चीज़ों का एक ग्राउंड मैपिंग लेनी है कि कहाँ पे किस एरिया में टचल हुआ है ताकि हम अपनी स्ट्रैटेजी को एग्जीक्यूट कर पाएँ, तो इन सब चीज़ों को बहुत ही तुरंत जानने जानना पड़ता है। तो हम क्या करते हैं, अब सोचिए वन थाउजेंड किलोमीटर पे ऐसी घटनाएं घट रही हैं तो हम यहाँ न जा करके हम सीधे सेटेलाइट से हम जुड़ते हैं। हम, हम इसीलिए हमारा सेटेलाइट का महत्व यही है कि हम सेटेलाइट में एक कमांड भेजते हैं और ये सेटेलाइट क्या करता है, पूरा ओवरव्यू इस फील्ड का देता है। यहाँ पे कितने ट्रूप्स हैं, कहाँ कहाँ पे उनके आर्म्स लगे हुए हैं, कहाँ कहाँ पे मिसाइल्स हैं, कहाँ पे कहाँ पे उनके क्रेन्स हैं, इन सब चीज़ों के बारे में विस्तार से हम जान पाते हैं और हम अपने प्लान को एग्जीक्यूट कर पाते हैं। तो ये बेनिफिट्स हैं। आप सपोज़ करिए यहाँ पे बैठे हैं, आपको पता है कि देखना है हमें कि एग्रीकल्चर फील्ड कौन सा है, कहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी अच्छी हो सकती है, इन सब चीज़ों को देख सकते हैं, टाउन प्लानिंग कर सकते हैं, रीजनल प्लानिंग कर सकते हैं। आप देखना चाहते हैं कि सपोज़ करिए यहाँ पे बारिश होगी या नहीं होगी, वेदर फॉरकास्टिंग की बात आप कर सकते हैं, तमाम चीज़ें आप देख सकते हैं सेटेलाइट्स के माध्यम से। तो ये इंपॉर्टेंस होता है सेटेलाइट्स का। सेटेलाइट रिमोट बेस्ड भी होते हैं। मान लीजिए कि आप, आप कोई कमांड सेटेलाइट को भेजते हैं तो वही जो कमांड है उसी के अनुसार सेटेलाइट्स अपने आप को रन करती है।
तो ये सब चीज़ें होती हैं। अब हम देखेंगे कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स में एक्चुअली कोई भी चीज़ होती है, अगर कोई सैटेलाइट है वो फ्रिक्वेंसी के माध्यम से ही काम करेगी। फ्रीक्वेंसी क्या होता है कि मान लीजिए कि हमें एक, एक जगह से दूसरी जगह हमको बात करनी है तो वो बातें जो होती हैं वो फ्रीक्वेंसी के माध्यम से होती हैं। तो किसी भी कम्युनिकेशन सैटेलाइट में फ्रीक्वेंसी का उतना ही महत्व है जितना कि मान लीजिए कि आम बोलचाल में जैसे जीवा का है, टंग का है, उसी तरीके से फ्रीक्वेंसी का भी एक अपना महत्व होता है। तो एक तरीके से फ्रीक्वेंसी कई प्रकार की होती है। फ्रीक्वेंसी को हम समझने की कोशिश करेंगे। ये फ्रीक्वेंसी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। अब हम फ्रीक्वेंसी के बारे में देखते हैं, जैसे C band frequency. C band frequency क्या होता है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स में कौन-कौन से फ्रीक्वेंसी यूज़ होते हैं हमने बताया था। अब देखते हैं सी बैंड फ्रीक्वेंसी के बारे में। ये क्या होते हैं, ये, अ, फोर टू एट गीगाहर्ट्ज़ में यूज़ किए जाते हैं। और इसमें क्या होता है कि ये प्राइमरी डाटा कम्युनिकेशन होते हैं। ये क्या होते हैं, डाटा कम्युनिकेशन होते हैं। और इसमें क्या होता है कि बहुत ही वीक पावर होता है, मतलब ये एक तरीके से प्रारंभिक स्टेज कह सकते हैं हमारा सी बैंड। प्रारंभिक नहीं, मतलब फिर भी एडवांस है। और ये प्रारंभिक इसलिए क्योंकि यहाँ पे वीक पावर होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग सिग्नल नहीं आ पाते हैं और इनकी इन इनको एग्जीक्यूट करने के लिए बड़े से एंटीना की आवश्यकता पड़ती है। अ, बहुत बड़ा एंटीना इसमें लगता है, तब जाके हम चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाते हैं। आगे देखते हैं, it provide lower transmission power wide geographical area. आप समझ पा रहे हैं कि बड़े ज्योग्राफिकल जो ज्योग्राफिकल एरिया में छोटा सा सिग्नल प्रोवाइड करता है, तो एक तरीके से ये एक तरीके से कमज़ोर बैंड है कह सकते हैं। कू बैंड में ये चीज़ें आप एग्जाम में क्या पूछा सकता है, जैसे एग्जाम में, अ, सीरियल वाइज पूछ सकता है कि आप ये बताइए किसकी फ्रिक्वेंसी सबसे अधिक होती है, आप अरेंज करिए। तो सबसे पहले का बैंड और फिर कू बैंड और फिर लास्ट में सी बैंड, ठीक है। कू बैंड को देखते हैं तो 12 से 18 गीगाहर्ट्ज़ में इसको ऑपरेट किया जाता है और typically for the consumer direct to home tele, tele education. इसको हम ये जो फैसिलिटी है का बैंड की जो फैसिलिटीज़ है वो हम डायरेक्ट होम, अ, सर्विस प्रोवाइड करते हैं। सपोज़ करिए कि टेलीविज़न हो गया, इन सब चीज़ों का डायरेक्ट आपके घर पे सिग्नल जाता है। आप देखिए तो लाईफाई हो गया, अभी नया एडवांस नई टेक्नोलॉजी आई है, वाईफाई की जगह लाईफाई, और वाईफाई जितने होते हैं, अ, गवर्नमेंट बेस्ड, उन सब चीज़ों को पीएम वानी करके आप देख सकते हैं। Tele education application, antenna size बहुत ही स्मॉलर होता है इसमें बिकॉज द हाइजर फ्रिक्वेंसी, इसकी फ्रिक्वेंसी बहुत ही अधिक होती है। वहीं पे का बैंड की बात करते हैं तो का बैंड जो होता है 26 टू 80 गीगाहर्ट्ज़ तक होता है। Ka band is primarily use of two way consumer broadband and military network. Two way consumer broadband use किया जाता है, मतलब आप ये सोचिए कि अगर यहाँ पे आपका कोई सिस्टम है एंड आप यहाँ पे हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि आप यहाँ से कम्युनिकेशन ले सकते हैं और इसको आप कमांड भेज सकते हैं, इसको कमांड आप भेज सकते हैं, फिर बाद में इसे आउटपुट आप ले सकते हैं। तो एक तरीके से हम मिलिट्री पर्पसेज में इसका यूज़ करते हैं या एक तरीके से सिविल पर्पसेज में भी हम यूज़ करते हैं इसका। देखेंगे इसका जो का बैंड फ्रिक्वेंसी होती है ये हाई ट्रांसमिशन होता है, इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। हमने क्या कहा, ये एडवांस है और आप देख रहे हैं 26 टू 40 गीगाहर्ट्ज़ में यूज़ होती है, कितनी फ्रिक्वेंसी इसकी ज़्यादा है। और जाहिर सी बात है जब फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है उसको छोटे से एंटीना, उसको और भी स्मॉल एंटीना की ज़रूरत होगी, वो लार्जर जोग्राफिकल एरिया में बहुत ही तेज़ी से प्रभावित करेगा, काम करेगा, ठीक है ना। <clears throat> स्मॉलर ग्राउंड रिक्वायर्ड्स, हमने क्या कहा, बहुत ही छोटे ग्राउंड की आवश्यकता होती है broadband applications. Due to the higher frequencies of this band it can be more vulnerable to the signal frequency problem. देखा जाए तो हमने क्या कहा कि इसके, इसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है बहुत ही ज़्यादा होती है, इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल होता है, ठीक है ना। और रेन फेड में इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन होती हैं, ये बहुत ही अच्छा साबित होता है, क्योंकि हम देखते हैं ये जो कम्युनिकेशन होती है हायर फ्रिक्वेंसी की वजह से अगर बारिश वारिश यदि रेन का माहौल है, बहुत सारे वेदर फॉरकास्टिंग हो रही, वेदर फॉरकास्टिंग के माध्यम से पता चल रहा है कि आपको क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड है, बहुत तेज़ी से किसी जोग्राफिकल एरिया में बारिश हो रही है, तो उस कंडीशन में भी ये काम करता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। लेकिन अगर वहीं पे अगर ज़्यादा बारिश होती है तो एक तरीके से वल्नरेबल है, क्योंकि फ्रिक्वेंसी वहाँ पे डैमेज होती है, और जाहिर सी बात है जहाँ फ्रिक्वेंसी में थोड़ी सी डैमेज आएगी तो प्रॉब्लम तो आपको होगा ही। तो इसीलिए इसमें बहुत ही, अ, एक्सेसिव नहीं सोचना है आपको, सिंपली आपसे पूछा जाएगा कि ये बताइए किसकी फ्रिक्वेंसी सबसे अधिक होती है, तो का बैंड की, फिर कू बैंड की, फिर सी बैंड की। आप इसको ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स देख लेते हैं कौन कौन सी होती हैं। INSAT series, we have launch INSAT series. There is a more than 15 satellites including the INSAT-3A, 3C, 4A, 4B, uh, 4CR and GSAT-6. GSAT-6A, 7, 7A, GSAT 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 29 and 30. These are the things जिसमें हमने INSAT series को लॉन्च किया था। 15 सैटेलाइट्स हमने लॉन्च कर दिया था। अ, देखा जाए तो इस जो इसरो है लेटेस्ट हाई जी सैट के बारे में बात करेंगे तो जी सैट देखा जाए तो इसरो का एक लेटेस्ट पावर्ड कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स है, बहुत ही हाई पावर कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स है। अब इसने किसने इस, इसने किसको रिप्लेस किया तो इनसेट फोर ए को इसने रिप्लेस कर दिया। जी सैट थर्टी ने किसको रिप्लेस किया तो इनसेट फोर ए को ऑर्बिट में रिप्लेस कर दिया इसने। Satellites will provide a communication service to the Indian mainland and islands through the Ku band. हमने क्या कहा था, कू बैंड, फिर लास्ट में जो सबसे स्ट्रांग होता है का बैंड, सी बैंड थोड़ा वीक होता है, फिर कू बैंड। तो कू बैंड यदि लगा हुआ है तो हाई पावर कम्युनिकेशन तो ऑलरेडी हो जाएगा, आपको पता होना चाहिए। तो अगर पूछ दिया जाए अगर जहाँ का बैंड, कू बैंड या सी बैंड आता है तो उसके अनुसार भी पता कर सकते हैं कि कौन सी कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स बहुत ही स्ट्रांगली काम कर रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
GSAT थर्टी के बारे में देखते हैं तो ये भी हाई पावर कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स है। फरवरी ट्वेंटी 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 नाइनटीन में यूज़ किया गया था। Twenty five hundred three six thirty six K G का है ये एप्लीकेशन देखा जाए तो इसका एप्लीकेशन कहाँ किया जाता है? वी सैट नेटवर्क में, टेलीविज़न अपलिंक्स में, digital satellites, news gathering, D T H television services और telephone services in Middle East, South Africa and Europe में इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, आप इसको ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, हिंदी में भी चीज़ों को हम बताएंगे। जैसे इनसेट श्रृंखला में INSAT three A, three C, four A, four B, four C R, G sat six, ये सब चीज़ें लॉन्च की जाती हैं। ये नवीनतम संचार संग्रह जी सैट थर्टी है, जिसको इसरो ने नवीनतम उच्च शक्ति वाला संग्रह, इसको इसरो ने लॉन्च किया था। जी सैट थर्टी को किसने? तो इसरो ने लॉन्च किया था, पूछा जा सकता है। जी सैट थर्टी कक्षा में इन, इनसैट फोर्टी को इसने रिप्लेस किया था, इनसैट फोर ए को। इनसैट फोर ए को रिप्लेस किसने किया था? तो जी सैट थर्टी ने किया था। इस बात को ध्यान में रखेंगे आप। इसकी फैसिलिटी कहाँ कहाँ मिलती है? तो दक्षिण पूर्व एशिया में, खाड़ी देशों में और ऑस्ट्रेलिया में इसकी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं हम। जी सैट थर्टी वन के बारे में देखते हैं तो फरवरी ट्वेंटी नाइनटीन में इसका यूज़ किया गया था। ये भी उच्च शक्ति वाला संचार उपसंग्रह लॉन्च किया गया है। वजन इसका पच्चीस सौ छत्तीस के जी है। ठीक है, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। आगे देखते हैं, ठीक है, जी सैट सेवन ए के बारे में पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में की टर्म आप ज़्यादा डिटेल मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि वो आप सुन लीजिए, बाकी इंपॉर्टेंट जो चीज़ें रहेंगी मैं आपको बता दूंगा। जैसे जी सैट सेवन ए के बारे में पूछ सकता है कि ये क्या है, तो यह एक तरीके से स्पेशली मिलिट्री सैटेलाइट है। इसको जी सैट सेवन ए के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट पूछ सकता है कि कैसी सैटेलाइट है, तो ये मिलिट्री सैटेलाइट है, मिलिट्री पर्पजेज के लिए यूज़ किया जा सकता है। पूछ सकता है एंग्री बर्ड सैटेलाइट किसे कहा जाता है, तो जी सैट सेवन ए को कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट है, मिलिट्री सैटेलाइट है और एंग्री बर्ड्स, एंग्री बर्ड्स भी इसको कहा जाता है। ये मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स है जो कि एयरफोर्स को डेडिकेटली हमने इसको दिया हुआ है और it will boost the remotely piloted aircraft operation by the satellite control of the military unmanned aerial vehicles. दस अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स मतलब ये होता है कि इसमें uh, जो व्हीकल्स होंगे इसमें इंसान नहीं होगा, इसमें ह्यूमंस नहीं होंगे। Thus is will extend the reach, ये हम रिमोट से इस चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, आगे it will enable the air forces link various radars station में, ग्राउंड एयर बेस में यूज़ करते हैं, air borne early warning control system. G sat seven is only the second dedicated military satellite after the Rukmini G sat seven launches in the twenty thirteen. आप देखिए, हमने जो मिलिट्री है, हमारी जो मिलिट्री है, एयरफोर्स है, एयरफोर्स को हम दो सैटेलाइट्स स्पेशली उसके लिए लॉन्च किया गया है, पूछा जा सकता है। तो पहला आपने देखा कि कौन सा था, रुक्मिणी, कौन सा, रुक्मिणी। आ, पूछा जा सकता है एग्जाम में, रुक्मिणी या फिर जी सैट सेवन, क्या है? GSAT सेवन। तो जी सैट सेवन या रुक्मिणी ये किसके डेडिकेटेड है? तो एयरफोर्स के लिए डेडिकेटेड सैटेलाइट है। और सेकेंड क्या है? जी सैट सेवन ए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब जी सैट इलेवन के बारे में बात करते हैं। दिसंबर ट्वेंटी एटीन में यूज़ किया गया था, इसको लॉन्च किया गया था। इसरो हैवीएस्ट कम्युनिकेशन सैटेलाइट, बहुत ही सबसे हैवीएस्ट सैटेलाइट यही है, 5.8 टन का है। High throughput communication satellites carry 40 transponders in the Ku band and Ka band, बहुत ही स्ट्रॉन्ग। जिसमें का बैंड आ गया आप सोच सकते हैं कि आ, कितना स्ट्रॉन्ग है। And this satellite is very strong क्योंकि इसमें क्या है, का बैंड का यूज़ किया गया है। Cable providing the high bandwidth connectivity up to the fourteen gigahertz per second speed, बहुत ही तेज स्पीड प्रोवाइड करता है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आपको जो आपको चीज़ें दी जा रही हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में ऐसे ही पूछते हैं, लड़के समझ नहीं पाते आया कहाँ से क्वेश्चन, वो पढ़ते ही नहीं है, वो चीज़ों को देखते ही नहीं, समझ ही नहीं पाते हैं। आप नॉर्मल बेसिक साइंस पढ़ के जाओगे कैसे एग्जाम क्रैक कर सकते हो यार, सोचो आप भी। जो लेटेस्ट चीज़ें चल रही हैं उसको पढ़ के जाओ, जो इंपॉर्टेंट है उसको पढ़ के जाओ। आप एडमिनिस्ट्रेशन बन रहे हो और आपको पता ही नहीं कि मिलिट्री के लिए कौन सी सैटेलाइट यूज़ की जाती है या फिर हम कम्युनिकेशन में कौन कौन सैटेलाइट यूज़ करते हैं, कम से कम ये तो पता होना चाहिए। एटलीस्ट ये पता हो कि इसरो ने लॉन्च किया या नासा ने लॉन्च किया या ई एस ए ने लॉन्च किया या किसने लॉन्च किया, ये तो आपको पता होना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को ध्यान से पढ़ा करिए आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। जी सैट सेवन ए के बारे में, ये सैन्य उपग्रह उपग्रह है भारत में, इसको एंग्री बर्ड के नाम से जाना जाता है। यह भारतीय वायु सेना को समर्पित है और इसमें द्वारा दूर दूरस्थ रूप से सं, संचालित विमान संचालन को बढ़ावा देगा। मतलब जो भी आप सोचिए एयरफोर्स जो भी एयरक्राफ्ट यूज़ करता है या जो भी फ़्लाइट्स यूज़ करता है तो उसको नेविगेशन के लिए या उसको एक तरीके से रन करने के लिए, चलाने के लिए हम इसी सैटेलाइट का यूज़ करते हैं। मानव रहित है ये, क्या है, मानव रहित हवाई वाहिनी है। इस प्रकार यह यूएवी तक पहुंच और लचीलापन और धीरज का विस्तार करेगा। दृष्टि मिशन की रेखा से परे है ये, इस बात को ध्यान रखिएगा। और भारतीय नौसेना में क्या है कि जी सैट सेवन पहला था या रुक्मिणी पहला, इसको हमने डेडिकेटली सैन्य को दिया था, हम मिलिट्री को दिए थे, हम एयरफोर्सेस को दिए थे। सेकंड कौन सा दिए थे, जी सैट सेवन ए को दिया था हमने। जी सैट इलेवन के बारे में बात करेंगे तो 2018 में इसको लॉन्च किया गया था। इसका जो है 5.8 टन सबसे भारी है और इसमें जो है 14 गीगा बिट प्रति सेकंड की गति के साथ उच्च बैंड कनेक्टिविटी प्रदान करने में सक्षम है, जैसा कि आपको पता होना चाहिए। देखेंगे high throughput communication satellite of India, कौन कौन से कम्युनिकेशन सैटेलाइट बहुत स्ट्रांग हैं इसको देखेंगे, क्योंकि जैसे जैसे समय बढ़ेगा तो हम क्या करेंगे, हमें हाई पावर कम्युनिकेशन चाहिए। क्यों? क्योंकि आप देखिए कितने लोग ब्रॉडबैंड ब्रॉडबैंड का यूज़ कर रहे हैं, कितने लोग इंटरनेट का यूज़ कर रहे हैं, कितने लोग अवेयर हो गए हैं सभी चीज़ों के बारे में, तो हमें एक तरीके से कम्युनिकेशन की आवश्यकता पड़ रही है। आप देख रहे हैं कैसे टू जी आया, थ्री जी आया, फिर उसके बाद फोर जी आया, फिर हमने चीज़ों को फाइव जी में कन्वर्ट करने जा रहे हैं चीज़ों को सिक्स जी में। तो ये जो चीज़ें चल रही हैं ये कितनी तेज़ी से आ रही हैं, कितनी तेज़ी से इसमें परिवर्तन आ रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ अवेयरनेस, पूरे वर्ल्ड में अवेयरनेस इंटरनेट इंटरकनेक्टिविटी की बढ़ गई है, जिसकी वजह से चीज़ें बहुत तेज़ी से आ रही हैं। तो इसरो ने क्या किया था, four high power throughput satellite के बारे में लॉन्च किया इसने और provide broadband connectivity hundred giga bits per second. सोचिए, इससे पहले हमने देखा था कि 14 गीगा पर सेकेंड यूज़ किया जा रहा था, लेकिन यहाँ पे 100 गीगा पर सेकेंड यूज़ किया जाएगा। आप सोचिए कनेक्टिविटी कितनी आसान हो जाएगी, कितना फास्ट आप वहाँ पे कम्युनिकेशन काम करेगा, कितने फास्ट इंटर इंटरकनेक्टिविटी हो जाएगी या इंटरनेट हो जाएगा। G sat nineteen, G sat twenty nine, G sat eleven, G sat twenty इस सबको लॉन्च किया गया है और it will provide a satellite based high speed through broadband connectivity in India. Thus will be backbone of the digital India. It is a backbone of digital India, क्योंकि बहुत ही हाई स्पीड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। कौन कौन सा? G sat nineteen, twenty nine, eleven और ट्वेंटी। और इसके देखा जाए तो भारत ने इससे काम करेगा या national broadband mission and V sat network भी इससे काम करेंगे। इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स देख, दे, देखेंगे इसको, what is the Indian and how many these things has been you know launched in the Indian remote sensing satellite system, also known as the earth observation satellites. जाहिर सी बात है, अगर जहाँ रिमोट सेंसिंग की बात आएगी तो वो क्या होगा, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट होगा। इस बात को ध्यान दीजिएगा। मोस्टली पोलर रीजन में होता है sun synchronous satellite. Sun synchronous के बारे में अब यही चीज़ें हैं, इसीलिए हमने पहले इन सब चीज़ों को क्लियर करके रखा है, आपको बता दिया है। आप ये सोचिए कि सन सिंक्रोनस क्या होता है कि मान लीजिए कोई अर्थ है और ये अपना नॉर्थ पोल हो गया, साउथ पोल हो गया, तो सन सिंक्रोनस क्या करेगी, ऐसे पोल टू पोल जाएगी, ऐसे ऐसे मूव करेगी, ठीक है। और क्या करे, this satellites will sync with sun. तो ये क्या है, सन सिंक्रोनस सैटेलाइट है, लियो में होता है, पता होना चाहिए आपको, हमने बताया था लियो अर्थ ऑर्बिट में होता है। About 800 kilometre from the earth surfaces. आपको पता है कि लियो का क्षेत्र क्या होता है कि लगभग 162 टू थाउजेंड किलोमीटर तक होता है। तो 800 किलोमीटर तक इसको आ, किसको लॉन्च किया गया and the the zip around the circumference of the earth 1.5 hours, बहुत तेज़ी से मूव करता है। और circular orbit the few hundred kilometres above the surface, velocity of the satellite must be 8 kilometre per second होना चाहिए, ठीक है। आपको पता है चीज़ें हमने बता दी हैं। आगे देखते हैं, हिंदी में देख लेते हैं। इसरो भारत में प्रति सेकेंड 100 गीगाबिट से अधिक ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए चार उच्च उच्च थ्रूपुट उपग्रह लॉन्च करने की योजना बना रहा है। कौन कौन सा? G sat nineteen, G sat twenty nine, eleven और ट्वेंटी यूज़ करेगा। यह भारत का उपग्रह अधिक हाई स्पीड जैसे कि डिजिटल इंडिया को बढ़ावा देगा। आगे देखते हैं पृथ्वी अवलोकन उपग्रह के रूप में भी जाना जाता है इसको, और 800 किलोमीटर पर इसको लॉन्च किया जाएगा लियो में। और यह सतह में कुछ किलोमीटर के ऊपर एक गोलाकार कक्षा में एक उपग्रह का 8 किलोमीटर प्रति सेकंड होना चाहिए इसकी स्पीड, और इसलिए इन्हें ध्रुवीय कक्षा में रखा जाता है। इन्हें आम आमतौर पर सुदूर सं, संवेदन उपग्रह कहा जाता है क्योंकि सूर्य के विकिरण की माप के माध्यम से पृथ्वी की किसी भी वस्तु की जानकारी एकत्रित करते हैं और पृथ्वी की सतह पर वस्तुओं द्वारा परावर्तित बिखरी हुई चीज़ें होती हैं। एक क्वेश्चन उठ जाता है आपके दिमाग में, क्या आपको ऐसा लगता है कि जो सेटेलाइट है, सेटेलाइट जो भी अर्थ की जो भी वस्तुएँ होती हैं, जो भी थिंग्स होते हैं, उसका ऑब्जर्वेशन कैसे करता है? उतनी दूर सेटेलाइट है और कैसे चीज़ों को ऑब्जर्व कर सकती है, वो भी पूरे डिटेल में बारीकी से कैसे ऑब्जर्व कर सकती है। आपको पता है कि हमने इसके बारे में भी चर्चा कर लिया है। हमने कहा था जो हमारे यहाँ जो रेडिएशंस होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस, तो उनकी खूबी यही होती है कि हमने सात इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के बारे में बात किया था, जिसमें से हमने बताया था कि तीन जो रेडिएशन है वो अर्थ पे आती हैं। तो आप ये सोचिए कि ये यदि हमारा अर्थ है और अर्थ पे यदि हमारा ये कोई ऑब्जेक्ट है, तो अगर ये ऑब्जेक्ट हमारे अर्थ पे है एंड हमारी जो सेटेलाइट है वो यहाँ पे हमारी सेटेलाइट है, तो आप ये सोचिए कि यदि हमारा ये सन है, हमारा ये प्यारा सूरज है, और ये सन हमारा क्या कर दिया कि यहाँ से चीज़ें आ रही हैं और ये इस वस्तु पे पड़ रही हैं। अब जैसे ये वस्तु पे पड़ रही होती हैं, फिर ये रिफ्लेक्ट होकर ऊपर की तरफ जाती हैं या नहीं जाती? जाती है ना। और जैसे इनका रिफ्लेक्शन ऊपर होता है तो ये हमारा जो सेटेलाइट है, सेटेलाइट पे हमारे क्या होते हैं कि कैमरा लगे होते हैं, इंफ्रारेड कैमरा या फिर बहुत ही डिजिट एक तरीके से रेडिएशन को मेजरमेंट करने वाला कैमरा लगे होते हैं। वो क्या कर देगा कि जैसे रेडिएशन रिफ्लेक्ट होकर ऊपर जाती है, ये यहाँ पे बहुत ही आसानी से विजिबल होती है। विजिबिलिटी इसकी इतनी अच्छी होती है कि वो बता देगा एग्जैक्ट कि उनका शेप भी क्या है, शेप के बारे में बता देता है वो। तो ये फ़ायदा है, ये फ़ायदा है। ऐसे हमारा कम्युनिकेशन सेटेलाइट्स या कोई सेटेलाइट होता है, रिमोट सेंसिंग सेटेलाइट्स ऐसे चीज़ों को मेज़र करता है, ऐसे उनका रिमोट सेंसिंग करता है। आप इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आई होप की चीज़ें आपको क्लियर हो गई हैं। आगे देखते हैं, अब आगे हम बात करेंगे इसके एप्लीकेशन क्या-क्या हो सकते हैं। जो भी हमारे रिमोट सेंसिंग सेटेलाइट्स हैं या हम जो अर्थ ऑब्जर्वेटरी सेटेलाइट्स हैं, उनके एप्लीकेशंस क्या हो सकते हैं। बहुत सिंपल है, अगर मेंस के टॉपिक में पूछ दिया जाए या कहीं पूछ दे तो आप क्या बताएंगे कि natural resources management, first thing ये है कि हम जो भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका मैनेजमेंट कर सकते हैं मैपिंग के माध्यम से, फॉरेस्ट सर्वे के माध्यम से या मिनरल मैपिंग के माध्यम से। इनमें एग्रीकल्चर में भी इनका यूज़ किया जा सकता है, जैसे to assess the net crop areas, crop production में, to conduct the damage assessment, कहाँ कहाँ पे क्रॉप डैमेजेस हो रहे हैं उसके बारे में असेसमेंट, असेसमेंट कर सकते हैं। Classification of the agro climatic zone, I R S One A use to be the environment and fifteen agro climatic regional in India. हमने बता दिया क्या कि भारत में पंद्रह एग्रो क्लाइमेटिक रीजन है पूरे भारत में। हमने I R S से पता करके बता दिया कि हमारे यहाँ पंद्रह एग्रो क्लाइमेटिक रीजन है भारत में। इस बात को आप ध्यान दीजिएगा। अर्बन स्टडीज़ में यूज़ किया जाता है या टाउन प्लानिंग में भी यूज़ कर सकते हैं, तो study the urban sprawl and traffic management में भी यूज़ किया जाता है। आप सोचिए कि जैसे आ, हम जैसे स्मार्ट या मेट्रो सिटी में जब जाएंगे तो पता है कि आपको वहाँ पे आ, आप जब मैपिंग का यूज़ करते हैं या इवन आप देखे होंगे जैसे गूगल मैप आप खोलेंगे तो गूगल मैप में जैसे जहाँ पे अगर ट्रैफिक जाम होता है तो बता देता है, वहाँ रेड रेड दिखाता है। तो रेड इन द सेंस कि वहाँ पे ट्रैफिक बहुत जाम है, वहाँ पे जाम लगा हुआ है। तो ये चीज़ों को भी मैनेज किया जाता है। तो ट्रैफिक मैनेजमेंट भी हम इसको देख सकते हैं कैसे करना है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका एप्लीकेशन हमने नेचुरल रिसोर्सेज में कर सकते हैं, एग्रीकल्चर में कर सकते हैं, अर्बन स्टडीज़ में कर सकते हैं। हमने आगे क्या बताया कि डिफेंस में कर सकते हैं, सुरक्षा में, जैसे हमने बात किया था, और मेटीरियोलॉजी में, वेदर फॉरकास्टिंग में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए सेटेलाइट कैसे काम करती है। हमने क्या कहा था, ये हमारा प्यारा सूर्य है और ये सन की जो भी रेज हैं वो क्या करती हैं, पड़ती हैं, धरती पे पड़ती हैं, अर्थ पे पड़ती हैं। आप ये सोचिए इस बिल्डिंग पे पड़ा तो ये अर्थ सेटेलाइट समझ गया कि अच्छा यहाँ बिल्डिंग है, ओहो यहाँ पे देखिए ये रोड है, रोड पे पड़ा तो हमारा सेटेलाइट मेज़र कर लिया, जैसे रिफ्लेक्ट होके गया सेटेलाइट पे पड़ा, ओहो ये रोड है, ऐसे ये बेयर सॉइल है, सॉइल है या ग्रासेज हैं, वाटर है, सबको देखिए रिफ्लेक्ट होके कहाँ जाना पड़ेगा, इस सेटेलाइट पे जाना पड़ेगा। इसको पता कर देगा ओहो ये तो फॉरेस्ट है। ये सब चीज़ें ऐसे होती हैं, ईजिली आपको समझ में आ गई होंगी। तो आप चीज़ें देख रहे हैं ना यहाँ पे, जैसे इसका प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में यूज़ किया जाता है, कृषि में यूज़ किया जाता है, शहरी अध्ययन, रक्षा और मौसम विज्ञान में भी हम इसका यूज़ करते हैं। आगे देखते हैं इंपॉर्टेंट रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स कौन कौन सी होती हैं। तो इंपॉर्टेंट रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट मतलब ये हो गया resource sat, resource sat one second, second A and CARTOSAT one two three two A and two B, RISAT one and two and OceanoSat two, mega tropic and SARAL, SCATSAT और HySIS. This things has a, this things is a remote sensing satellites. आप इसको याद रखिएगा, ये रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स हैं जो लॉन्च किए जा चुके हैं और it is a remote sensing satellites. And now the thing is some remote sensing satellites are also put in the geo stationary orbit. आपको पता है remote sensing, remote sensing satellites हम देखे थे तो जनरली लियो में यूज़ किया जाता है, लियो में लॉन्च किया जाता है, लेकिन हमने ये भी बताया था कि जियो में भी, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में भी इसको लॉन्च करते हैं। जियो स्टेशनरी में लॉन्च करने का मतलब ये है कि बड़े क्षेत्र को दिखाता है, बड़े क्षेत्र का मैपिंग कर सकता है। एग्जाम्पल ये भी हमने आपको समझा के रखा है। आप ये सोचिए कि लियो का क्षेत्र ये है, यहाँ पे लियो का सेटेलाइट है, तो इसका जो एरिया होगा वो इतना होगा। आप सोचिए अगर ऊपर जाएंगे जियो है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट, अब जियो का क्या एरिया हो सकता है, ये हो सकता है। आप सोच रहे हैं ये हो सकता है। आप देखिए वाइडर एरिया कवर कर रहा है, ठीक है, तो ये जियो हो गया। तो जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट होते हैं बहुत ही बड़ा भौगोलिक क्षेत्र को कवर करते हैं। इनमें वेदर फॉरकास्टिंग किया जाता है, जैसे इनसैट थ्री डी के द्वारा, Kalpana INSAT three A N, INSAT three D R, ये सेटेलाइट्स हैं। आपसे पूछ सकता है कि जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में ज़्यादा जोग्राफिकल एरिया कवर करता है मैपिंग में या फिर लियो में, तो आपको पता होना चाहिए जियो में। ऐसे क्वेश्चन आएंगे। Recent, recent remote sensing satellites कौन कौन से हैं, तो RISAT two B R one, ये क्या है, it is a radar imaging earth observation satellites in the RISAT series. Radio imaging इसमें होता है। और रेडियो इमेजिंग, इमेजिंग किस लिए होता है, क्योंकि एक्चुअली हमारे यहाँ देखा जाए तो जो रेडियो वेव्स है वो नीचे आती हैं, अर्थ पे आती हैं, तो रेडियो वेव वापस जाएंगे। तो रेडियो इमेजिंग सैटेलाइट्स, इसको हमने भी टेलीस्कोप के पिछले क्लासेस में हमने इसको कवर करके रखा है। इसलिए यदि आपको चीज़ें यदि थोड़ी सी कम समझ में आ रही होंगी तो इसको तो आप देखिए, यहाँ चीज़ें समझ में आएंगी। आप पिछले क्लासेस ज़रूर देखिएगा, वहाँ देखने के बाद आपको एक चीज़ बहुत ही आसानी से समझ में आएंगी। X band synthetic aperture radar with the enable all the weather and day night radio communication. देखा जाए RISAT two B R one की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि अदर जितने कम्युनिकेशन सेटेलाइट से या रिमोट सेंसिंग सेटेलाइट से, जैसे बारिश होती थी या मौसम ख़राब होता था तो उसमें डिफ़िकल्टी होती थी चीज़ों को मैनेज करना। तो हमने एक ऐसा सेटेलाइट्स लॉन्च किया, ऐसा हमने कम्युनिकेशन सेटेलाइट्स बनाया जो कि बारिश हो या फिर कुछ भी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप इजीली चीज़ों को मैनेज कर सकते हो कभी भी। तो radio imaging satellite X band synthetic aperture radar which enable all the weather and day night radio communications. Resolution of RISAT is less than 1 meter and X band SARS enables all the weather and day night radio communication, और ये चीज़ें आसान हो जाती हैं, ठीक है। तो ये क्या महत्वपूर्ण सुदूर संवेदन उपग्रह हमने बता दिया। कुछ सुदूर संवेदन उपग्रह को भी मौसम की भविष्यवाणी के लिए भू स्थैतिक कक्षा में स्थापित किया जाता है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में स्थापित किया जाता है। हाल में देखा जाए तो कौन-कौन से सुदूर संवेदन उपग्रह है, तो हमने देखा tonsil two B R one, RISAT two B R one, RISAT श्रृंखला में radar emerging earth observation satellite, emerging earth observation satellites को यूज़ किया जाएगा। Axis band synthetic aperture radar के साथ रेडियो इमेजिंग उपग्रह जो सभी मौसम दिन रात रेडियो संचार को सक्षम बनाता है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और ये 1 मीटर से भी कम इसका क्या होता है, रेजोल्यूशन होता है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जो RISAT to be are होता है is equip with the unfavourable radar ribbed antenna technology, ठीक है। और इसमें क्या होते हैं, that primarily use to the receive the signals, modify और क्या कर सकते हैं, retransit back and hand in the receive on the earth. RISAT two B R इसलिए इंपॉर्टेंट है, हमने क्या बोला कि इसमें, अ, अ, रेडियो वेव्स का यूज़ किया जाता है, रेडियो सिग्नल यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से मौसम चाहे जैसा भी हो हम अपना, अ, चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। सेकेंड चीज़ क्या है, इसका जो एंटीना होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है, काफ़ी उसमें रोल निभाता है, क्योंकि ये अनफेवरेबल, इसमें रिफ्स लगे होते हैं, इस एंटीना में बहुत सारे रिफ्स लगे होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमारा सेटेलाइट है, ये हमारा अर्थ है, तो अगर आप ये सोचिए ये सेटेलाइट पहले क्या कर रहा है, फॉरेस्ट को, अ, मेज़र कर रहा है कि हमारा फॉरेस्ट कवर कितना है। अब आप सोचिए, मैं बस समझा रहा हूँ। अब फिर आप, आपने क्या किया, कैसा है, तुम फॉरेस्ट छोड़ो, तुम मिनरल्स के बारे में पता लगाओ, मिनरल के बारे में कितने मिनरल्स हैं आप, आपने इसको यहाँ से कमांड भेजा, सिग्नल भेजा, अब ये इसको यहाँ ना करके इसको क्या मेज़र करेगा, मिनरल को मेज़र करेगा। तो इसमें हम चीज़ों को मॉडिफाई भी कर सकते हैं और ट्रांसमिट बैक मतलब चीज़ों को फिर से हम ट्रांसमिशन भेज सकते हैं, फिर वापस ले सकते हैं। रीडसैट टू बी के बारे में जानते हैं। ये भी radio imaging earth observation. Radio, radio हर जगह रेडियो क्यों आ रहा है? क्योंकि हमने बताया था ना कि कौन सी इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स धरती पे आ सकती हैं। तो हमने रेडियो के बारे में बात किया था, हमने विजिबल के बारे में बात किया था, हमने इंफ्रारेड के बारे में बात किया था। ये तीनों जो रेडिएशन है अर्थ पे आ जाती हैं, इसीलिए हम जो सेटेलाइट्स होते हैं उनमें रेडियो वेव्स का यूज़ करते हैं। Primarily goals is boost the India. देखिए कितना लॉजिक अच्छा है ना, इसीलिए कहते हैं कि आपको डेली क्लासेस अटेंड करनी चाहिए। अगर आप चीज़ों को पढ़ रहे हैं तो आपको पता है चीज़ें क्यों हो रही हैं, कैसे हो रही हैं। यही तो साइंटिफिक मेथड्स होते हैं जो आपको दिमाग में क्लिक करते हैं और वो चीज़ें आपको यहाँ समझ में आएंगी। अप्लीकेशन क्या होते हैं इसके देखते हैं तो सर्वेलेंस एक्टिविटी में यूज़ किया जाता है। सर्वेलेंस मतलब समझ रहे हैं आप चीज़ों को, जैसे मान लीजिए उसका एग्जैक्ट लोकेशन पता करने के लिए, या बॉर्डर इंडियन ओशियन में यूज़ कर सकते हैं। Will help in the planning preemptive strike on the terror launch pads like the surgical strike and the Balakot air strike, बहुत इंपॉर्टेंट है। रीडसैट टू बी का यूज़ कहाँ किया गया था? इस सेटेलाइट्स के माध्यम से हमने जो हमारे यहाँ जो टेरर अटैक हुए थे उन, उनको डील करने के लिए हमने सर्जिकल स्ट्राइक किया था, जो वाकई अपने आप में काबिल तारीफ़ था, हमें गर्व है। बालाकोट में और एयर स्ट्राइक किया था हमने, तो इसी माध्यम के, इसी सेटेलाइट से हमने चीज़ों को ऑब्जर्व किया था। यहाँ पे बैठे हुए हैं, चल के वहीं पे समझा दो उनको, ख़त्म कर दो टेररिस्ट को। R I S T A two B R unfavourable radio तो बता दिया हमने। आवेदन कृषि, वानिकी और आपदा प्रबंधन के लिए यूज़ किया जाता है। टू बी का यूज़ हमने बताया था। रेडियो इमर्जिंग अर्थ अवलोकन उपग्रह है। प्राथमिक लक्ष्य भारत की निगरानी क्षमताओं को बढ़ावा देना है, निगरानी के लिए। अब क्या निगरानी के लिए, किसके लिए? Two B, RISAT two B का यूज़ कहाँ किया जाता है? तो निगरानी के लिए।
ठीक है, और हमने एयर स्ट्राइक भी इसी से किया था। रीडसैट सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा। RIDSAT series is a sort of radio imaging, radio imaging, radio communication satellite में रेडियो इमेजिंग का यूज़ किया जा रहा है। आप देख रहे हैं चीज़ों को, अगर पूछ दे तो आप सीधे बताइएगा, रेडियो पे सीधे मारिएगा। तो रेडियो इमेजिंग और लॉजिक पूछ दे तो आपको पता है कि, अ, कौन सी जो रेज होती हैं, कौन सी रेडिएशंस बाहर, अ, अर्थ पे हमारे आ पाती हैं, तो आपको पता होना चाहिए, हमने बताया है क्लासेस में। यही तो चीज़ें हैं जो ईजी बना देती है। एग्जाम में आपको ऐसे ही सोचना है, वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्वेश्चन दे, लेकिन आप क्लासेस कर रहे हो तो आप वहाँ पे चीज़ों को बहुत ही अच्छे से कर पाओगे, ईजिली कर पाओगे। कॉन्सेप्ट देखते हैं इसका। तो while, uh, optical remote, uh, sensing use light reflected by the object on the earth surface to sense and observe. हमने बताया था कॉन्सेप्ट क्या, रीड सैट का कोई सेटेलाइट होती है तो आपको पता है कि ये भी हमारा जो सन होता है, ये हमारा अर्थ है, तो ये यहाँ से रेज को भेजेगा, ये कोई ऑब्जेक्ट है और ये हमारी क्या है, सेटेलाइट है। तो ये जैसे इस पर पड़ेगा रिफ्लेक्ट होकर इस पर जाएगा और इस चीज़ों को मेजर कर देगा। अच्छा अच्छा यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे क्या रखा है, बेंच रखा है, चेयर रखा है या कुछ भी रखा है, पता हो जाएगा। यहाँ फॉरेस्ट है या घर है या ग्रासेस है या बेयर लैंड है, सब पता हो जाएगा। तो रिफ्लेक्शन के माध्यम से light reflected by the object on the earth surfaces, और इस, इसी वजह से इसको ऑब्जर्व करता है, सेंस कर पाता है, हमने समझा दिया है। As a result of the, uh, radio imaging satellites capable of the remote sensing even night और क्लाउड कवर और रेन। रेडियो का अर्थ हमने बताया था कि हम रेडियो वेव्स का यूज़ किस लिए किए थे, क्योंकि पहले की जो सेटेलाइट्स थी, हमने जो लॉन्च किया था कम्युनिकेशन सेटेलाइट्स, उनमें समस्या ये थी कि जैसे मौसम ख़राब होता था हम चीज़ों को मैनेज नहीं कर पाते थे, अ, नहीं देख पाते थे, हम उनको ऑब्जर्व नहीं कर पाते थे। हमें पता चला फिर बाद में कि हम रेडियो का वेव, अ, वेव का यूज़ करते हैं और चाहे मौसम जैसा भी हो ये चीज़ें रिफ्लेक्ट होके वापस पुनः जाती हैं, तो ये क्या करेंगे, चीज़ों को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व कर सकती हैं। ठीक है, इसरो ने 4 सैटेलाइट, अ, अब तक रीड सैट सीरीज़ में लॉन्च किया है। अब आप इसको ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सैटेलाइट्स हैं। पहला 2009 में किया गया था रीड सैट टू ए लॉन्च, अ, जब 26/11 मुंबई टेरर अटैक हुआ था। रीड सैट ट्वेल्व वन हमने किया था जब 2016 में, अ, सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था CARTOSAT के साथ। RIDSAT two B stepping with the, C four I S R security architects के लिए यूज़ किया जाता है। 2020 RIDSAT two B R agriculture forest and disaster management के लिए यूज़ किया जाता है। देखा जाए तो रीड सैट सीरीज़ में जनरली हम, अ, सिक्योरिटी पर्पजेज से यूज़ कर रहे हैं या फिर डिज़ास्टर, अ, जो मैनेजमेंट है उसमें यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ही सडनली हो जाती हैं और यदि हमारे पास इनका आउटपुट यदि डाटा नहीं रहेगा तो हम चीज़ों को मैनेज नहीं कर सकते हैं, कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, या फिर से उनको रि-, उनकी रिकवरी पॉसिबल नहीं हो सकती है। तो इसीलिए रीड सैट सीरीज़ का यूज़ किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा। CARTOSAT 3 के बारे में जानते हैं। CARTOSAT 3, जो CARTOSAT 3 होता है एक्चुअली ये थर्ड जनरेशन का agile advance earth observation satellites है और इसको 506 किलोमीटर पे लॉन्च किया गया है, ठीक है। पैनक्रोमेटिक रिजोल्यूशन कैपेबिलिटी 225 सेंटीमीटर तक ये चीज़ों को देख सकता है, ऑब्जर्व कर सकता है। हाईएस्ट इन द वर्ल्ड, आप सोच सकते हैं। Application cartography of the large scale urban planning, rural resources, infrastructure development, land information system, geographical information system application for the various use coastal land uses में इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। यहाँ चीज़ें ऐसी आपको कंटेंट दिया जा रहा है जिसमें से हिंदी और अंग्रेजी माध्यम के बच्चों दोनों को कंफर्टेबल महसूस होनी चाहिए। और हिंदी माध्यम के बच्चों के साथ ये अन्याय हो जाता है कि उनको जो साइंस एंड टेक है वो ठीक से बताया ही नहीं जाता है, जिसकी वजह से उनका प्रीलिम्स में चाहे वो पीसी स्टेट पीसीएस हो या यूपीएससी हो, इवन कोई एग्जाम हो, उसमें साइंस का हमेशा लैग होता है उनके, उनके साथ। तो अगर आप बच्चों यहाँ पढ़ते हैं तो मेरी गारंटी है कि साइंस एंड टेक में जितना अंग्रेजी माध्यम का बच्चा लाएगा उतना आप भी लाओगे, क्योंकि चीज़ें रिसर्च बेस्ड हैं और हमने आपको कोशिश किया है कि आपको भी अधिक से अधिक फ़ायदा मिले, इसीलिए ये चीज़ें कहीं नहीं मिलेंगी। आप डेली क्लासेस करिए इसको और शेयर करिए ताकि और लोगों को फ़ायदा मिल सके, ठीक है, और हमें भी थोड़ा अच्छा लगे, मनोबल हमारा बढ़े, ठीक है। ये सब चीज़ें, चार सैटेलाइट बहुत इंपॉर्टेंट, रीड सैट टू, रीड सैट वन या read sat two B twenty twenty में read sat two B R one इसको यूज़ किया गया। तीसरी पीढ़ी का ये CARTOSAT तीसरी पीढ़ी का दक्ष उन्नत पृथ्वी वाला अवलोकन उपग्रह 506 किलोमीटर ऊंचाई पर लॉन्च किया गया है। इसमें 26 सेंटीमीटर दुनिया का सबसे ज़्यादा पैन क्रोमेटिक रेजोल्यूशन क्षमता है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, अ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे देखते हैं जी सैट के बारे में बात करेंगे। जो जी सैट होता है, G geo imaging satellite series, geo imaging satellite series, ठीक है, G sat, G sat geo imaging satellite series, ये क्या है? New series of the remote sensing satellite है जी सैट सीरीज, ये भी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है और जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में है। जियो सिंक्रोनस, हमने क्या बोला था कि जियो सिंक्रोनस वो होते हैं जो एक्चुअली में जो ज्योग्राफिकल स्टेशनरी ऑर्बिट होते हैं, जियो ऑर्बिट जो होते हैं, तो जियो ऑर्बिट, जियो सिंक्रोनस और जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के बारे में हमने विस्तार से बताया है। और ये क्या होती है, सन के साथ जो सिंक होती है वो जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट होता है, और जो अर्थ के साथ जो सिंक होता है वो क्या होता है, स्टेबल ऑर्बिट होता है, जियो स्टेशनल स्टेबल ऑर्बिट्स होते हैं। ISRO has a plan to launch the two satellites in this series, G sat one and G sat twelve R. It will yield multi spectral and multi resolution 50 metre to 1.5 kilometre image in visible near infrared and thermal spectrum. Multi wavelength imaging are the land mapping के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसका एप्लीकेशन क्या किया जाता है कि मिलिट्री पर्पसेज और सिविल पर्पसेज दोनों में यूज़ किया जाता है GSAT का, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये एक क्या एक तरीके से बड़ा जोग्राफिकल एरिया कवर करता है। और हमने क्या बताया जियो सिंक्रोनस के बारे में एक और चीज़ हमने बताया था कि जियो सिंक्रोनस ऐसी सेटेलाइट होती है कि जो नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर दोनों चीज़ों को मेज़र कर लेती है, क्योंकि इसका जो मोबिलिटी होता है ऐसे ऐसे फ्लक्चुएट होता है, पहले ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, पहले ऊपर जाता है फिर नीचे जाता है, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने पिछले क्लासेस में इसको बहुत डिटेल में चर्चा किया है। सिग्निफिकेंस क्या होता है, नॉर्मली अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स होता है जो लियो में रखते हैं इसको 600 किलोमीटर में। और जी, आप सोचिए यदि लियो में अगर हम लॉन्च करते हैं जियो इमेजिंग सैटेलाइट्स को, तो आप ये सोचिए कि इसका कम भौगोलिक क्षेत्र को दिखाएगा और बहुत ही तेज़ी से रिवॉल्व करेगा अर्थ के अराउंड, मतलब एक दिन में कम से कम 15 से 20 बार रिवॉल्व कर सकता है यदि लियो में है तो। वहीं अगर जियो में है तो, तो आपको पता है कि वेलोसिटी जैसे डिस्टेंस दूर होता है तो उसकी वेलोसिटी भी कम होती जाती है, जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा वेलोसिटी उतना ही कम होगा। तो आपको पता है डिस्टेंस किसका कम है, तो लियो का, तो इसलिए यहाँ बहुत ही तेज़ी से रिवॉल्व होगी, एक दिन में 14 से 15 बार रिवॉल्व हो जाएगी। वहीं जियो में अगर कोई सेटेलाइट है तो बहुत ही धीरे धीरे रिवॉल्व होगी, लगभग उसको 22 दिन लग जाएगा एक ही चीज़ को दोबारा ऑब्जर्व करें। मान लीजिए अगर कोई अर्थ में ये चीज़ें हैं तो जियो में है तो 22वां दिन फिर से इसको देखेगा, फिर 22वां दिन फिर इसको देखेगा। अगर वहीं लियो में है तो आप ये सोचिए कम से कम 15 से 20 बार एक ही दिन में उसको देख लेगा। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपको बता दी गई हैं, ठीक है। हिंदी में देख लेते हैं। GSAT भू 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 इमेजिंग उपग्रह श्रृंखला है। ये GSAT श्रृंखला भू समकालीन कक्षा में पृथ्वी में अवलोकन उपग्रह है। इसरो ने इसको GSAT वन को, GSAT टू बी आर को दो उपग्रहों को लॉन्च करने की योजना बनाई है और बना कर भी दिया है। बहुत स्पेक्ट्रल और बहु रिजोल्यूशन उत्पन्न करेगा। स्पेक्ट्रल में पाँच छलियाँ जैसे लैंड मैपिंग के लिए मल्टी वेवलेंथ इमेजिंग किया जाता है। आवेदन सैन्य और नागरिक दोनों के लिए, मतलब सैन्य और नागरिक सिविलियन के लिए दोनों के लिए यूज़ किया जाता है। इसका महत्व आमतौर पर पृथ्वी की निगरानी करने में किया जाता है। वर्तमान में इमर्जी जो इमेजिंग उपग्रह 22 दिनों में केवल करता है, जब वो कहाँ होता है कि जब वो जियो में होता है। और मियो में तो आपको पता है चीज़ें आपको एक दिन में कम से कम 15 से 20 बार रिपीटेड बाय में हो जाती हैं। तो ये सब चीज़ें थी, बहुत इंपॉर्टेंट है और साइंस एंड टेक बहुत ही रोचक क्लासेस आपकी चल रही हैं। इसको यदि आप ध्यान देते हैं तो जाहिर सी हो सकता है कुछ चीज़ें हमको समझ में ना आ रही हों, उसके लिए हमने विकल्प भी दिया है कि आप कमेंट बॉक्स में चीज़ों को लिखिए, हम दोबारा से उन चीज़ों को थ्री डी में या अलग तरीके से आपको समझाने की कोशिश करेंगे।
और चूँकि मैं आपको बता रहा हूँ कि इस क्लासेस से आप जुड़िए और अपने जो भी आपके मोबाइल नंबर हैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें शेयर कर दीजिए। उससे ये होगा कि मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा, उसमें आपको जितने कंटेंट हैं, ये pdf जितने हैं वो सभी चीज़ों को फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया जाएगा। और इससे क्या होगा कि आप कम समय में करंट अफेयर्स और स्टैटिक पोर्शन को कवर कर पाएंगे और एग्जाम में बेहतर मार्क्स लेके आ पाएंगे और क्रैक कर पाएंगे। ये चीज़ें आपको कहीं नहीं मिलनी, ये मेरा गारंटी है। पेड क्लासेस में भी नहीं मिलेगी, क्योंकि मैंने क्या कहा, मैंने दो बार प्रीलिम्स क्वालिफाई किया, मैंने मेंस दिया, मुझे पता है चीज़ें कहाँ से आती हैं। और जितने यहाँ पे educators हैं वो उनकी उनकी बहुत एक्सपर्टीज़ है, वो जो भी कंटेंट प्रोवाइड कर दे रहे हैं वो एग्जाम ओरिएंटेड है, ना कि आपको बहलाने और फुसलाने के लिए। इसीलिए चीज़ों को देखिए। और ये मैं आपसे कहूँगा कि अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और लोगों को जोड़िए, क्योंकि अल्टीमेटली क्या है कि इससे हमारा भी मनोबल बढ़ेगा और हमें ऐसा लगेगा कि हम अच्छा बेहतर कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.